विपक्षी दलों के गठबंधन Indian National Development Inclusive Alliance की कोऑर्डिनेशन कमेटी की बुधवार को पहली बैठक होगी। कमेटी के सभी तेरह सदस्य नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी के प्रमुख शरद पवार के आवास पर इकट्ठा होंगे और सीट बंटवारे एवं पीएम पद पर समेत तमाम मुद्दों पर मंथन करेंगे। एक सितंबर को मुंबई में हुई इंडिया की तीसरी बैठक में चौदह सदस्यीय कमेटी की घोषणा की गई थी, जिसमें गठबंधन में शामिल राजनीतिक दलों के नेता शामिल हैं। बैठक से पहले ही सीपीआईएम ने हाथ पीछे खींच लिए हैं। कोऑर्डिनेशन कमेटी की मीटिंग में तृणमूल कांग्रेस और सीपीआईएम शामिल नहीं होंगे। कमेटी में सीपीआईएम की ओर से कौन सदस्य होगा, इसका फैसला 16 से 17 सितंबर को पोलित ब्यूरो की बैठक में लिया जाएगा। वहीं TMC नेता अभिषेक बनर्जी ईडी समन के कारण बैठक में शामिल नहीं होंगे और जेडीयू से लल्लन सिंह की जगह संजय झा हिस्सा लेंगे। कांग्रेस महासचिव के सी वेणुगोपाल, डीएमके के टी आर बालू, जेएमएम नेता और झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, शिवसेना सांसद संजय राउत, आरजेडी नेता तेजस्वी यादव, तृणमूल कांग्रेस के अभिषेक बनर्जी, आप सांसद राघव चड्डा, समाजवादी पार्टी के नेता जावेद अली खान, जेडीयू के लल्लन सिंह, सीपीआई के डी राजा, नेशनल कॉन्फ्रेंस के उमर अब्दुल्ला, पीडीपी प्रमुख महबूबा मुफ्ती शामिल हैं। गठबंधन के घटक दलों के बीच समन्वय के लिए बनाई गई कोऑर्डिनेशन कमेटी के सामने सभी दलों के बीच समन्वय स्थापित कर गठबंधन के लिए संयोजक का नाम, सीट बंटवारे और प्रधानमंत्री पद के लिए एक चेहरे पर मुहर लगाने जैसी बड़ी चुनौती होंगी। पहली कोऑर्डिनेशन मीटिंग में इंडिया गठबंधन के लिए संयोजक का नाम भी तय किया जा सकता है। इस पद के लिए पूर्व कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी और Bihar के मुख्यमंत्री nitish kumar के नाम की काफी चर्चा है। बंगाल के सीएम ममता बनर्जी और तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन के नाम की भी चर्चा है और ऐसी भी खबरें हैं कि गठबंधन की एक से ज्यादा संयोजक भी हो सकते हैं। पश्चिम बंगाल में तृणमूल कांग्रेस और लेफ्ट के बीच टकराव की कहानी पुरानी है। 2024 लोकसभा चुनाव में बीजेपी को मात देने के मकसद से तैयार किए गए गठबंधन की कोऑर्डिनेशन मीटिंग के सामने ये बड़ी चुनौती होगी कि दोनों के बीच समन्वय कैसे स्थापित किया जाए। हालाँकि सीपीआईएम साफ कर चुकी है कि लोकसभा चुनाव के लिए राज्य में TMC के साथ गठबंधन को तैयार नहीं है। सत्रह जुलाई को सीपीआईएम नेता सीताराम येचुरी ने कहा कि वामपंथी और कांग्रेस के साथ धर्मनिरपेक्ष दल राज्य में बीजेपी के साथ TMC से भी मुकाबला करेंगे। बेंगलुरु में हुई गठबंधन की दूसरी बैठक में पत्रकारों से बात करते हुए उन्होंने 2004 वाला मॉडल अपनाने की बात कही थी, जिसके जरिए लेफ्ट और कांग्रेस के गठबंधन की वाली सरकार बनी और मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री बने थे।